दोस्तों, आज से मैं आपके BSc 5th semester Botany के यूनिट 7 को स्टार्ट करने जा रहा हूं और यूनिट 7 में जो आपका पहला टॉपिक है वो है Protein. तो इस Protein वाले टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे Structure of Amino Acid। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि एमिनो एसिड होते क्या हैं, एमिनो एसिड के स्ट्रक्चर कैसे होते हैं और साथ ही साथ इनसे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। तो Protein को जानने से पहले पहले हमें एमिनो एसिड के बारे में डिटेल से जानना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको एमिनो एसिड से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो सभी टॉपिक मिल जाएंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि एमिनो एसिड्स होते क्या हैं। Amino acids are the basic structural units, that's means monomers of protein. तो जो एमिनो एसिड होते हैं ये Protein के संरचनात्मक इकाई होते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो Protein का निर्माण होता है वह अमीनो अम्ल से ही होता है। तो Protein में पाए जाने वाले जितने भी अमीनो अम्ल होते हैं वो आपस में एक दूसरे से पेप्टाइड बॉन्ड द्वारा जुड़ते हैं और Protein का निर्माण करते हैं। तो पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, कैसे ये आपस में जुड़ते हैं, उसके बारे में हम आगे डिटेल में वीडियो में जानेंगे। Although over 300 different amino acids are known to occur in cell and tissues, only 20 of them universally occur in the protein of all form of life. तो 300 से भी अधिक अमीनो अम्ल ज्ञात हैं जो कि कोशिकाओं और ऊतक में पाए जाते हैं। केवल 20 ही अमीनो अम्ल है जो मुख्य रूप से सभी Protein का निर्माण करते हैं और ये हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। These 20 amino acids are called protein amino acid और स्टैंडर्ड एमिनो एसिड और मैजिक 20। तो ये जो 20 अमीनो अम्ल हैं जो कि Protein का निर्माण करते हैं, इन्हें हम कहते हैं Protein amino acid या फिर स्टैंडर्ड एमिनो एसिड या फिर मैजिक 20। The other are called non standard और नॉन Protein amino acid. बाकी जो बचे हुए अमीनो अम्ल हैं जो कि Protein का फॉर्मेशन नहीं करते, उन्हें हम नॉन स्टैंडर्ड एमिनो एसिड या फिर नॉन Protein amino acid कहते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दें कि ये जो नॉन स्टैंडर्ड एमिनो एसिड होते हैं ये बायोलॉजिकल मेटाबॉलिज्म में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। इसके अंतर्गत आते हैं डी एमिनो एसिड। जैसा कि मैंने बताया ये नॉन Protein एमिनो एसिड होते हैं और ये फॉर्मेशन करते हैं एमिनो एसिड्स के डेरिवेट्स को। आइए नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Structure of amino acid and what is alpha amino acid. यदि आप किसी भी एमिनो एसिड को देखेंगे तो उसमें आपको 4 डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप देखने को मिलते हैं। Each a amino acid consist of an amino group and carboxyl group, a hydrogen atom and a variable side chain और R group bonded to a central carbon atom which is called alpha carbon atom. तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो एमिनो एसिड होते हैं उसमें फोर डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप होते हैं। तो पहला तो होता है एमिनो ग्रुप यानी कि एन एच टू, जो कि बेसिक कैरेक्टर को डिनोट करता है। कैसे करता है आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा पाया जाता है कार्बोक्सी ग्रुप यानी कि सी ओ ओ एच। इसके अलावा पाया जाता है हाइड्रोजन और एक आर ग्रुप होता है जो कि वेरिएबल होता है, यानी कि इसी के चेंज होने पर अलग-अलग प्रकार के एमिनो एसिड होते हैं। तो किसी भी एमिनो एसिड में एमिनो ग्रुप, कार्बोक्सिलिक ग्रुप और हाइड्रोजन ये तीनों कॉमन होते हैं। वेरिएबल यानी कि जो चेंज होता है वो होता है आर ग्रुप, और इसी ग्रुप के चेंज होने से अलग-अलग प्रकार के एमिनो एसिड होते हैं। और ये चारों ग्रुप जिस कार्बन से जुड़े होते हैं उसे हम बोलते हैं अल्फा कार्बन एटम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच में ये जो कार्बन है ये अल्फा कार्बन एटम है। अब यहाँ पर बात आती है कि जो एमिनो एसिड है ये बेसिक और एसिडिक दोनों कैरेक्टर रिप्रेजेंट करता है। कैसे करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एमिनो ग्रुप है ये H प्लस आयन लेता है और आर्हेनियस के सिद्धांत के अनुसार हम सभी जानते हैं जो H प्लस आयन लेता है वो बेसिक कैरेक्टर शो करता है और जो H प्लस आयन देता है वो एसिडिक कैरेक्टर शो करता है। तो यहाँ पर जो कार्बोक्सी ग्रुप है ये H प्लस आयन रिलीज करता है, जिसकी वजह से ये एसिडिक ग्रुप के रूप में एमिनो एसिड में पाया जाता है। तो यहाँ पर आप राइट साइड देख सकते हैं ये आयनिक फॉर्म में एमिनो एसिड है। यहाँ पर जो एन एच टू है एक H प्लस आयन ले लिया, इसलिए यहाँ पर है एन एच थ्री प्लस, और यहाँ पर जो कार्बोक्सी ग्रुप है वो एक हाइड्रोजन को हटा दिया हुआ है, इस वजह से यहाँ पर है सी ओ ओ माइनस। तो यहाँ पर नीचे की ओर आप देख सकते हैं कि जो एमिनो एसिड है वह अनआयोनाइज्ड फॉर्म और आयोनाइज्ड फॉर्म दोनों रूप में पाया जाता है। तो नीचे देख सकते हैं यहाँ पर एक चीज़ और लिखा है ज्विटर आयन। तो ज्विटर आयन क्या है इसको हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एमिनो एसिड का एक एक्सेप्शन है, अपवाद है, मैं आपको बता देता हूँ। In proline the R group is bonded to both the nitrogen and a carbon atom, resulting a cyclic structure are form. Thus proline has a secondary rather than primary amino group. तो अगर हम बात करें प्रोलीन की, जो कि एक एमिनो एसिड है, इसमें आप देखेंगे जो आर ग्रुप है वो आपका नाइट्रोजन और कार्बन एटम दोनों से जुड़ता है और फॉर्मेशन करता है एक साइक्लिक स्ट्रक्चर का, जैसा कि आप नीचे की ओर देख सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा कि प्रोलीन के केस में जो आर ग्रुप है वह नाइट्रोजन और कार्बन दोनों से जुड़कर साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाता है। इस तरह से ये एक प्रकार का साइक्लिक एमिनो एसिड भी है। तो यहाँ पर हमने एमिनो एसिड के स्ट्रक्चर के बारे में जाना। आइए नेक्स्ट इससे जुड़े हुए कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम डिस्कस करते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है किरेल्टी।
तो किरल कार्बन क्या होते हैं, पहले हम ये डिस्कस करते हैं। तो आप सभी ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि कार्बन की वैलेंसी होती है फोर। अब यदि कार्बन से जुड़ने वाले जितने भी ग्रुप हैं, यानी कि जो चारों ग्रुप हैं वो अलग-अलग हैं, तो ऐसे कार्बन को हम कहते हैं किरल कार्बन या फिर एसिमेट्रिकल कार्बन। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एमिनो एसिड में जो अल्फा कार्बन है उससे फोर डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप जुड़े होते हैं। कौन-कौन से? Amino group, carboxy group, hydrogen group और आर ग्रुप। तो एमिनो एसिड में फोर डिफरेंट ग्रुप जुड़े होने की वजह से ये क्रियलिटी रिप्रेजेंट करता है। तो याद रखिएगा कि जो एमिनो एसिड होते हैं इनमें एसिमेट्रिकल कार्बन पाए जाते हैं। इसका एक ही एक्सेप्शन है, एक ही अपवाद है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन जो है ये किरल कार्बन नहीं है, यानी कि ये एसिमेट्रिकल कार्बन नहीं है, क्योंकि ग्लाइसिन में आप देखेंगे दो हाइड्रोजन ग्रुप पाए जाते हैं, जिस वजह से ये एसिमेट्रिकल नहीं होता। तो ये एमिनो एसिड का एक एक्सेप्शन है, इसको याद रखिएगा। आइए चलते हैं अगले टॉपिक की ओर जो कि एमिनो एसिड से जुड़ा हुआ है, वो है स्टीरियो आइसोमेरिज्म। तो यहाँ पर हम स्टीरियो आइसोमेरिज्म की बात क्यों कर रहे हैं, आपको बता दें कि आगे जब वीडियो में आपको कुछ टॉपिक देखने को मिलेंगे एमिनो एसिड से रिलेटेड, जैसे कि L amino acid, D amino acid. तो एल एमिनो एसिड क्या होता है, डी एमिनो एसिड क्या होता है, इसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि आपने फर्स्ट सेमेस्टर में स्टीरियो केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जो किरल कार्बन कंपाउंड होते हैं वो मिरर इमेज रिप्रेजेंट करते हैं। जैसा कि हमारा जो दाहिना हाथ है, यानी कि जो राइट हैंड है, वो लेफ्ट हैंड का मिरर इमेज होता है। तो मिरर इमेज के लिए कंडीशन होता है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड एसिमेट्रिकल हो। तो यहाँ पर हमने देखा है कि जो एमिनो एसिड है ये सभी क्या हैं, एसिमेट्रिकल हैं, और एसिमेट्रिकल होने की वजह से यह मिरर इमेज देते हैं। तो स्टीरियो आइसोमेरिज्म में होता क्या है कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनके जो फार्मूले हैं, उनके जो स्ट्रक्चर हैं वो सेम होंगे, परंतु जो अलग-अलग ग्रुप है उनका जो अरेंजमेंट होगा, यानी कि इनका जो आकाशीय अरेंजमेंट होता है, स्पेशियल जो अरेंजमेंट होता है वो अलग-अलग होता है। कहने का मतलब है फार्मूला सेम होंगे और ग्रुप भी सेम होंगे, बस डिफरेंस होगा कि जो ग्रुप जुड़े हुए हैं वो अरेंज अलग-अलग तरीके से हो जाएंगे। जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं, आपके जो लेफ्ट साइड एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर बना है उसमें जो एमिनो ग्रुप है वो लेफ्ट साइड है, इसलिए इसको हम बोलते हैं लीवो। इसलिए इस एमिनो एसिड को बोला गया है एल एमिनो एसिड। एल का मतलब है लीवो। वहीं राइट साइड के एमिनो एसिड में आप देखेंगे वहाँ पर जो एमिनो ग्रुप है वो राइट साइड है और इसे हम बोलेंगे डेक्स्ट्रो। डी का मतलब है डेक्स्ट्रो, और ये जो एमिनो एसिड है ये है डी एमिनो एसिड। तो एल एमिनो एसिड में जो एन एच टू ग्रुप है वो है आपके लेफ्ट साइड और डी एमिनो एसिड में जो एन एच टू है वो है आपके राइट साइड। तो दोनों में आप देखेंगे कि सभी चीज़ें सेम है, सभी ग्रुप सेम है, बस डिफरेंस है एन एच टू के अरेंजमेंट का। इस वजह से यहाँ पर जो एमिनो एसिड है वह स्टीरियो आइसोमेरिज्म को रिप्रेजेंट करता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि एल एमिनो एसिड क्या होता है और डी एमिनो एसिड क्या होता है। तो ये तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगले पार्ट में हम यूनिट सेवन Protein से जुड़े हुए एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे और हमारा टॉपिक होगा पेप्टाइड बॉन्ड। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।